स्वागत है दोस्तों आज चलिए हम लोग एक बहुत अनोखा मंदर देखने आए हैं ये है एंटिपिसी रिहंद नगर का मंदर इसको ऐसे में तो शिव मंदर बोला जाता है लेकिन हम लोग अंदर जाएंगे तो आप लोग को पता चलेगा ये एक बहुत ही अनोखा मंदर है मंदर अत्यंत सुन्दर है और इसकी अनोखी बात ये है कि आप किसी भी भगवान के पूजा करते हो हिंदु धर्म में हर प्रकार की मूरत आपको यहाँ पर मिलेगी पूजने के लिए मंदर एकदम वेल मेंटेंड साफ सुत्रा और सुन्दर है ये देखिए ये बाहर से इस मंदर का व्यू है और देखिए पास में जो यहाँ की सेनिक ब्यूटी है ये कितनी अच्छी है एकदम ग्रीनरी कितनी सुन्दर पेड पौधी पहार भी ग्राउन में आपको देख चाहेंगे इदर एक तलाब टाइप का कुछ है और देखिए कितना सुन्दर है एकदम मतलब पेकनिक स्पॉट टाइप का लग रहा है बहुत ही सुन्दर वातावरन है इधर का एकदम श जगह पे आने से यह देखिए यह आप लोग के लिए इस मंदर का टूर है यह मंदर की बिल्डिंग है बहुत बड़े एरिया में जैसे कि आप लोग को देख रहा है यह देखिए नंदी बेल और इनके कान में आके सब जो लोग पूजा करने आते हैं अपने प्रातनाय बो मूर्ती है काफी मतलब स्पेस अच्छा है यहां पर बहुत ही बड़े से एरिया में यह मंदिर बना हुआ है यह राधा कृष्ण की मूर्ती दिख रही है दूर से जो मैं अभी फोकस करने की कोशिश कर रही हूं यह देखिए बहुत ही प्यारी बहुत सुन्दर मूर्ती है बाकी का एरिया देख लीजे एकदम इतना अच्छा वेल मेंटेन मंदर मैंने अभी तक मैंने नहीं देखा है यह गनपती जी और यह जो मंदर की घंटी की आवाज जो होती है इतनी सुन्दर लगती है इतनी मधुर लगती है सुन्ने में यह देखे यह माता रानी है शिरावाली मा है और कितनी सुंदर कितनी प्यारी मूर्थी है ये काली मा की मूर्थी आ गई ये देखिए काली मा और इनके बाद अभी उधर जो दूर में दिख रही है वो है मुर्गन यानि की कार्थिकिय की मूर्थी अब सीड़ी से उपर चलके सामने शिवलिंग दिखता है आप लोगों को देख रहा होगा ये देखिए और डाइने तरफ हनुमान जी थे और ये बाई तरफ है ये है प्रभुश्री राम सीता माते और लक्षमन जी और ये ओपोजिट साइट में आपको बजरंग बली पजरंग बली का मंदर में लेगा पवन पुत्र लिखा हूँ है कितना बड़ा और कितना सुंदर एरिया है यहाँ पे यहाँ पे आने से लगता है जैसे मन शान्थ हो गया कितना वेल मिंटीन है कितना साफ सुत्रा है यहाँ का वाता वरन बहुत ज़्यादा अच्छा है यह कार्ति के भगवान की मूर्ती है बहुत सुंदर मंदिर है यह तो देखिए पहली मूर्ती है कार्ति के भगवान की जो की जिनको साउत में मुर्गन कहा जाता है फिर दूसरी मूर्ती है हनुमान जी की यानि बजरंग बली की फिर उनके बाद आते हैं प्रभु श्री राम, श्री लक्ष्मन और सीता जी की फिर उनके बाद देखिए यह शिवलिंग है कितना भव्य शिवलिंग है और अंदर तो देखिए पूजा भी चल रही है इस मंदर की यहीं खासियत है कि जिन पर विभी इश्वास है आप उनकी पूजा कर सकते हैं यह है काली मा और इनके बाद यह शेरा वाली मा जिस पर भगवान पर आपको भरुसा है आप उनकी पूजा यहां पर आके कर सकते हैं ये गनपती पप्पा है गनेश जी और ये देखिए ये है राधा कृष्ण की मूर्ती बहुत ही सुन्दर और प्यारी मूर्ती है और इनके बाद देखिए ये लक्ष्मी नरायन की मूर्ती बहुत ही सुन्दर है वीडियो पसंद आयो तो सब्सक्राइब जरूर कीजेगा